हेलो एवरीवन, आज हम लोग फिर खेल से महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। इस खेल से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसका पार्ट वन है, पार्ट टू फिर आने वाले कल में होगा। तो देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस क्रिकेट खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए। देखिए टी ट्वेंटी में टेस्ट क्रिकेट में जो है ऑस्ट्रेलिया के, वो कहाँ के, ऑस्ट्रेलिया के वो खिलाड़ी हैं जो क्या बोल आठ हजार, जो आठ हजार रन, रन बनाने में इतिहास रचा है। और वो कौन थे? स्टीव स्मिथ जी हैं। स्टीव स्मिथ जी कहाँ के हैं? क्वेश्चन अगर पूछे कि स्टीव स्मिथ कहाँ के हैं तो ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। और अगर ऋषभ पंत की बात करें तो ये अर्ध सबसे ज्यादा अर्धशतक लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। कौन? ऋषभ पंत। और रोहित शर्मा की बात करें तो रोहित शर्मा अभी सबसे ज्यादा कैच लेने वाले खिलाड़ी में उभर के आए हैं। तो स्टीव स्मिथ रन बनाने में सबसे ज्यादा कहाँ के हैं? तो ऑस्ट्रेलिया के। ऋषभ पंत अर्धशतक लगाने वाले सबसे अभी अच्छे खिलाड़ी में है और रोहित शर्मा सबसे ज्यादा कैच लेने वालों में से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि सेकेंड नंबर क्वेश्चन है कि कौन है जो भारतीय महिला क्रिकेट में वनडे में सर्वाधिक विकेट लेने वाली गेंदबाज बनी है? तो इसका आंसर झूलन गोस्वामी हो जाएगा। इसका आंसर झूलन गोस्वामी है जो कि सबसे ज्यादा वनडे में क्या है, क्रिकेट में गेंदबाज बन गई है झूलन गोस्वामी। और अगर सबसे ज्यादा महिला में रन बनाने की बात करें जो कि विश्व में दूसरे स्थान पे है और भारत में पहले स्थान पे है तो वो मिताली राज हो जाएगी। ये विश्व में दूसरे स्थान पे है, दूसरे पे कहा, विश्व, विश्व लेवल पे सबसे ज्यादा रन बनाने वाली और भारत में प्रथम पे नंबर पे है, प्रथम नंबर पे है। और अगर महिला क्रिकेट, महिला जो है, महिला क्रिकेट टीम की कप्तान के रूप में अभी मिताली राज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे तेज हंड्रेड विकेट लेने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यहाँ पे देखिए राशिद खान, राशिद खान जो है ये अफगानिस्तान के हैं। राशिद खान अफगानिस्तान के हैं और इन्हीं के, इन्हीं के नाम यह हुआ है सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले राशिद खान। और ये कहाँ के हैं? अफगानिस्तान के। क्वेश्चन अगर पूछे कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं तो अफगानिस्तान से ये बिलोंग करते हैं। ऋषभ पंत अर्धशतक लगाने वाले सबसे ज्यादा खिलाड़ी हैं, सबसे ज्यादा अर्धशतक लगाने वाले, और स्टीव स्मिथ अभी सबसे ज्यादा रन बनाने वाले, सबसे तेज रन बनाने वाले, सबसे तेज रन बनाने वाले कौन है? Steve Smith. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो इसका आयोजन वेस्ट इंडीज में, वेस्ट इंडीज में हुआ है। और अगर इसका विजेता पूछे कि विजेता कौन है तो विजेता भारत है। और अगर इसका उप विजेता पूछे कि उप विजेता कौन है तो उप विजेता इंग्लैंड है, उप विजेता इंग्लैंड है, विजेता भारत है। और कहाँ पे विश्व कप का आयोजन कहाँ पे हुआ था? तो वेस्ट इंडीज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस खिलाड़ी को छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये कौन हो जाएंगे? दूती चंद जी। दूती चंद को अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ के वीरनी पुरस्कार के द्वारा सम्मानित किया गया है। मिताली राज जो है अभी महिला क्रिकेट टीम की क्या है? कप्तान है, महिला क्रिकेट टीम की कप्तान अभी बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किनके द्वारा fit India, fit India run में फिट इंडिया जो है 2021 की शुरुआत कहां पे कौन किए हैं? देखिए अनुराग, अनुराग ठाकुर जो है, जो केंद्रीय खेल मंत्री हैं, ये कौन है? केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी के द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई है। और इसका उद्देश्य है, इसका उद्देश्य युवाओं को जागरूक करना। इसका अगर पूछे कि इसका किस उद्देश्य से यह किया गया है तो युवाओं को, युवाओं को जागरूक करना, युवा, युवाओं को जागरूक करना करने के उद्देश्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व के सबसे युवा शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो अभिमन्यु मिश्रा है, जो कि मात्र 12 साल, 12 साल 4 मंथ और 25 दिन टोटल इतने एज के ये हैं जो कि ग्रैंड मास्टर, शतरंज ग्रैंड मास्टर में सबसे युवा खिलाड़ी बने हैं। और ये भारतीय मूल के, ये भारतीय मूल के अमेरिकी हैं, भारतीय मूल के अमेरिकी हैं। तो ये ध्यान रखिएगा कि इसके दादा मामा पिताजी या माँ में कोई एक कहाँ के हैं, इंडिया के हैं, और लेकिन ये अभी रहते कहाँ पे हैं, अमेरिका में। और इनकी एज अगर पूछे तो 14 साल 4 मंथ 25 दिन मात्र इनकी उम्र है। और इतने छोटे एज में इन्होंने क्या किया है, भी शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22 का विजेता कौन बना है? तो विजेता इसका हिमाचल प्रदेश है। और अगर इसमें उप विजेता पूछे कि उप विजेता कौन है तो उप विजेता तमिलनाडु है। उप विजेता इसका तमिलनाडु है। विजेता हिमाचल प्रदेश और उप विजेता तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है कि हाल ही में आयोजित अंडर 19 एशिया कप 2022 में, 2021-22 में कितने टीम ने हिस्सा लिया था? तो इसमें टोटल 8 टीम ने हिस्सा लिया था। और यह आयोजन ये कहाँ हुआ था? दुबई में इसका आयोजन हुआ था। क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि इसमें कितने टीम ने हिस्सा लिया था, तो इसमें दुबई में यह आयोजन हुआ था। और अगर इसके विजेता पूछे कि विजेता कौन है तो विजेता भारत है। और अगर उप विजेता पूछे, उप विजेता श्रीलंका है। उप विजेता इसका क्या है? श्रीलंका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध हंड्रेड छक्के लगाने वाले विश्व विश्व के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध, क्वेश्चन देखिएगा इसमें क्या बोला है, ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध विरुद्ध हंड्रेड छक्के लगाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज, तो इसका आंसर हो जाएगा एजाज पटेल। रोहित। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कहां पर आयोजित होने वाले राष्ट्रमंडल खेलों में महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट को शामिल किया गया है? महिला टी ट्वेंटी, देखिए तो ये तो इसका आंसर इंग्लैंड हो जाएगा। महिला क्रिकेट में जो है यह शामिल किया गया है। और अगर पूछे कि राष्ट्रमंडल राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत, राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत कब हुई है, तो 1930 में, और यह हर वर्ष चार साल में आयोजित होती है राष्ट्रमंडल खेल। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हजार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है, तो मिताली राज। और यह जो है महिला क्रिकेट टीम की अभी कप्तान भी है, महिला क्रिकेट टीम की टीम की कप्तान भी अभी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है कि आईपीएल, आईपीएल में 6000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? IPL Indian Premium League, Indian Premium League जो जिसमें 10 टीम है, जिसमें कितने टीम है इंडियन प्रीमियम लीग में पूछे कि टोटल कितने टीम है, तो 10 टीम है। और इसमें सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी अगर पूछे कि इसमें सबसे ज्यादा रन खिलाने, रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है, तो विराट कोहली जी हो जाएगा। इसका आंसर विराट कोहली, विराट कोहली। और रोहित शर्मा पूछे तो सबसे ज्यादा कैच लेने वाले में से कौन है, रोहित शर्मा है। और राशिद खान जो है ये अफगानिस्तान के हैं, ये कहाँ के हैं, अफगानिस्तान के। नेक्स्ट है कि क्रिकेट के सभी प्रारूपों में डेब्यू करने वाली सबसे युवा महिला खिलाड़ी कौन है, तो इसका आंसर शेफाली वर्मा हो जाएगा। ये कितने की है, तो 17 साल 150 दिन की है। इतनी कम उम्र में जो है यह क्या की है, सभी प्रारूपों में डेब्यू करने वाली, और इसको सलामी सलामी क्रिकेट खिलाड़ी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है कि ऑस्ट्रेलिया की कौन सी टेनिस खिलाड़ी हाल ही में टेनिस से संन्यास लेने की घोषणा की है, तो, तो यह संन्यास लेने की घोषणा की है एशले बार्टी जी। कौन? एशले बार्टी जी जो है, एशले बार्टी हो जाएगा, एशले बार्टी है। और ये क्रिकेट, ये टेनिस के क्वेश्चन आपसे क्रिकेट भी देगा तो ये टेनिस के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने वाली है, टेनिस के सभी प्रारूपों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की महिला टेनिस खिलाड़ी जो टेनिस संन्यास लेने वाली है वो कौन है भारत की? तो सानिया मिर्जा है। ये अपने कैरियर में, ये अपने कैरियर में फो, फोर ग्रैंड स्लैम अपने नाम किया है। किससे? फोर ग्रैंड स्लैम अपने नाम की है। और इनको जो है अर्जुन पुरस्कार से भी इनको पुरस्कृत किया गया है। अर्जुन पुरस्कार इनको कब मिला था? तो अर्जुन पुरस्कार इनको 2004 में मिला था। और राजीव गांधी, इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी इनको मिला है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इनको 2015 में मिला है। और चार ग्रैंड स्लैम ये अपने कैरियर में हासिल की है। और अभी हाल ही में ये क्या की, कर रही हैं, ये संन्यास लेने की घोषणा की है। PV Sindhu ji Swiss Open में, स्विस ओपन की अभी विजेता रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूजीलैंड के घरेलू क्रिकेट श्रृंखला में एक ओवर लगाने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? एक ओवर लगाने वाले कौन बने हैं? तो इसका आंसर लियो कार्टर हो जाएगा। लियो कार्टर जी अभी हाल ही में हुए हैं। नेक्स्ट है कि फ्रेंच ओपन 2021 में पुरुष एकल विजेता कौन बने हैं? फ्रेंच ओपन 2021 में पुरुष एकल विजेता कौन बने हैं? इसमें अगर पूछे तो नोवाक जोकोविच हो जाएगा। नोवा, नोवाक, नोवाक जोकोविच अगर यह पूछे कहाँ से है तो ये कहाँ के हैं? सर्बिया के। और उप विजेता, उप विजेता ये, उप विजेता ये है जो कि कहाँ के हैं? चेक गणराज्य के। ये चेक गणराज्य के हैं जो कि अभी उप विजेता हैं। और नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं जो कि फ्रेंच ओपन 2021 में पुरुष एकल के विजेता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेलबर्न क्रिकेट क्लब के लिए आजीवन सदस्यता हेतु किन्हें चुना गया है? तो आजीवन सभ्यता हेतु हरभजन सिंह और जवागल श्रीनाथ जी दोनों को चुना गया है। तो इसका answer A and B no दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट है कि महिला टी ट्वेंटी में सबसे तेज शतक लगाने वाली कौन बनी है? तो सबसे तेज शतक लगाने वाली पूछे तो सोफी डिवाइन हो जाएगा। सबसे तेज शतक लगाने वाली सोफी डिवाइन, लेकिन सबसे ज्यादा रन बनाने वाली विश्व की दूसरी महिला अगर पूछे तो मिताली राज होगा। दोनों में देखिएगा कि टी ट्वेंटी में सबसे तेज तो सोफी डिवाइन और सबसे ज्यादा रन बनाने वाली तो मिताली राज। Next question.
नेक्स्ट है कि डेविस कप 2021 के लिए विजेता कौन है? डेविस कप 2021 के लिए देखिए डेविस कप पूछे कि किससे रिलेटेड है, यह किससे रिलेटेड है, तो टेनिस से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? तो टेनिस से रिलेटेड है, टेनिस से रिलेटेड है। और अगर पूछे कि यह डेविस कप टेनिस से टेनिस से रिलेटेड है, और अगर इसमें विजेता पूछे तो रूस, इसमें विजेता पूछे तो रूस है, विजेता अगर पूछे तो रूस है, और उप विजेता पूछे तो क्रोएशिया है। उप विजेता अगर पूछे तो क्रोएशिया है और <clears throat> विजेता में रूस है। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारतीय कंपनी बायजू को 2022 में कहां पर आयोजित होने वाले फीफा विश्व कप का, तो ये कतर पे, कतर की राजधानी पूछे तो दोहा। और बायजू जो एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, जो कि ये एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है, और इसकी स्थापना 2011 में हुई है, दो हजार 2011 में हुई है, 2011 में। और इसके जो है बायजू, बायजू बायजू रविंद्रन जी इनके फाउंडर, बायजू रविंद्रन जी एंड दिव्या गोस्वामी, दिव्या गोस्वामी जो है इसके अभी कौन है, इसके अभी ये संस्थापक हैं, और 2011 में यह हुआ है, और यह कतर, कतर में ऐसा हुआ है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इलेवेंथ खेल महाकुंभ 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है, ये कहाँ पे किया गया है, तो इसका अहमदाबाद में। इसका आंसर क्या हो जाएगा, अहमदाबाद में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है कि हाल ही में पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी शेन वॉर्न का निधन हो गया, उनका संबंध कहाँ से है, तो उनका संबंध ऑस्ट्रेलिया से है। तो ये अभी हाल ही में इनका निधन हुआ जिसका संबंध ऑस्ट्रेलिया से है। नेक्स्ट है कि इकतीसवां दक्षिण पूर्व एशियाई खेल 2022 में किस देश में आयोजित किया जाएगा, यह जो है वियतनाम में। ये कहाँ पे, एक, एक, इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशियाई खेल 2022, देखिए इसका आयोजन 2021 में ही होने वाला था, लेकिन कोविड 19 के चलते इसका आयोजन 2022 में वियतनाम में किया गया। और अगर 2023 में पूछे कि 2023 में इसका आयोजन कहाँ जा-, किया जाएगा, तो 2023 में अगर पूछे तो कंबोडिया में, इंडोनेशिया भी देगा, कंबोडिया भी देगा, तो 2023 में इसका कंबोडिया हो जाएगा, 2023 में कंबोडिया। और अगर पूछे कि अभी जो 2022 में वियतनाम में जो यह खेल का आयोजन किया जाएगा, इसके शुभांकर का पूछे कि इसके शुभांकर कौन है, तो इसके शुभांकर है सा, साओ ला, साओ ला इसके शुभांकर हैं, जो कि वियतनाम के एक स्तनपायी, स्तनपायी जान, स्तनपायी हैं जिनका नाम है, और इन्हीं, इन, इन्हीं को शुभांकर बनाया गया है। और 2023 में कहाँ पे होगा? कंबोडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के लिए वनडे मैच में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाली खिलाड़ी महिला में अगर पूछे तो ऋचा घोष हो जाएगा। कौन? ऋचा घोष जो है सबसे ज्यादा है। फरवरी 2022 में सिंगापुर में आयोजित सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में स्वर्ण पदक किस भारतीय के द्वारा, किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता? तो इसका आंसर मीराबाई चानू हो जाएगा, मीराबाई चानू। और भी एक याद रखिएगा कि टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक जो हुआ है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में ये कौन सा पदक जीती है? तो रजत पदक, भारत के लिए ये रजत पदक जीती है। और ये कहाँ की है? मीराबाई चानू मणिपुर की। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे बड़े क्रिकेट बैट का अनावरण निम्न में से किस शहर में किया गया? तो ये हैदराबाद में किया गया। और यह हैदराबाद में जो कि बहुत बड़ा क्रिकेट, क्रिकेट ये बल्ला है जिसका अनावरण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में world games athlete of the year 2021 का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो इसका पी आर श्रीजेश जी को, पी आर श्रीजेश जी को एथलीट ऑफ द ईयर 2021 दिया गया है। नेक्स्ट है, किस भारतीय खिलाड़ी को Laureus world breakthrough of the year, of the year award दिया गया है? तो ये कौन हो जाएंगे? नीरज चोपड़ा जी। ये कौन है? नीरज चोपड़ा जी को दिया गया है। और नीरज चोपड़ा टोक्यो ओलंपिक 2020 में व्यक्तिगत रूप से कौन पदक जीते हैं? गोल्ड मेडल जीत के आए हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है किस देश में वेस्ट इंडीज में आयोजित अंडर 19 वर्ल्ड कप 2022 का खिताब जीता? तो भारत ने किसको हराया है? इंग्लैंड को। इंग्लैंड को हरा के भारत ये खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट है, फरवरी 2022 में भारत में आयोजित एएफसी महिला एशिया कप 2022 का खिताब किस देश ने, किस देश ने जीता है? किस देश ने जीता है? तो यह आंसर हो जाएगा चीन ने। ये किस आंसर है? चीन ने। और ये किसको हराया है? तो ये, ये, ये दक्षिण कोरिया को हराया है, साउथ कोरिया को हरा के ये खिताब जीता है। नेक्स्ट है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति।
हाँ, तो इसमें कौन से 2022 में, 2028 नहीं, यहाँ पे 2022 के ओलंपिक के लिए किन खेलों को शामिल करने की घोषणा की गई है? तो इसमें स्पर्किंग भी है, स्केट बोर्डिंग भी है, स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग्स भी है। तो इसके सारे आंसर सही हैं। नेक्स्ट है कि भारत के किस शहर में दुनिया के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है? तो इसका आंसर जयपुर हो जाएगा कि बीसीसीआई के बीसीसीआई के जो अध्यक्ष अभी सौरव गांगुली जी हैं, सौरव गांगुली हैं, इनके द्वारा इसकी, सौरव गांगुली जी हैं, इसके द्वारा अभी इसकी नींव रखी गई है। और अगर पूछे फर्स्ट स्टेडियम कौन है तो नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी स्टेडियम, नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो है अभी सबसे बड़ा है, जिसका पहले नाम मोटेरा स्टेडियम था। तो और दूसरे नंबर पे ये अहमदाबाद में है, कहाँ पे है ये? अहमदाबाद में है। और अगर सेकेंड में पूछे कि सेकेंड में कौन है तो मेलबर्न है जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। और थर्ड नंबर पे जयपुर में भारत विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम की नींव रखी गई है सौरव गांगुली जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फरवरी 2022 में आयोजित पहले उड़ीसा ओपन 2022 में में महिला एकल का खिताब किस, कौन जीता है? महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसका आंसर उन्नति हुड्डा जी है। कौन? उन्नति हुड्डा। नेक्स्ट है कि हाल ही में देश की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी तो कहाँ पे? लखनऊ में। इसका आंसर लखनऊ है। नेक्स्ट है कि जनवरी 2022 में किसे परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है? तो ये कौन हो गए? नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा को सम्मानित किया गया है, नीरज चोपड़ा को। और अगर नीरज चोपड़ा नीरज चोपड़ा को अर्जुन पुरस्कार भी मिला है, नीरज चोपड़ा को अर्जुन पुरस्कार भी खेल के क्षेत्र में इनको 2018 में मिला है और अभी हाल ही में परम विशिष्ट सेवा पदक से भी इसे सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो इसका आयोजन केरल में किया जाएगा। इसके किसके द्वारा किया जाएगा? केरल के द्वारा। नेक्स्ट है कि आईपीएल 2022 और 2023 के लिए कौन सी कंपनी टाइटल स्पॉन्सर रही? तो टाटा ग्रुप। टाटा ग्रुप की अगर स्थापना की बात करें कि इसकी स्थापना कब हुई है तो अठारह सौ अड़सठ में जमशेद जी टाटा जी के द्वारा, जमशेद जी टाटा के द्वारा। और अगर पूछे कि इसका हेड क्वार्टर कहाँ है तो इसका हेड क्वार्टर मुंबई में है। और यह भी पूछे कि अभी इसके कौन है, ये अभी इसके चेयरमैन कौन है, तो रतन टाटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है कि वर्ष 2023 में पहली विश्व बाधिर टी ट्वेंटी चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो कहाँ किया जाएगा? तो ये केरल में किया जाएगा। कहाँ पे? ये केरल में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस भारतीय गेंदबाज ने टेस्ट क्रिकेट में भारत के लिए सबसे कम गेंदों में बीस दो सौ विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया? तो मोहम्मद शमी। इसका आंसर मोहम्मद शमी है। नेक्स्ट है कि हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार फोर्टी फोर्थ फाइट शतरंज ओलंपिक 2022 का आयोजन भारत में कहाँ किया जाएगा? भारत में कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन चेन्नई में किया जाएगा। इसका आयोजन चेन्नई में होगा। नेक्स्ट है कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो 800 से भी अधिक गोल करने वाली दुनिया की पहली फुटबॉलर बनी थी। ये कहाँ की है? तो ये पुर्तगाल की है। और पुर्तगाल की अगर राजधानी की बात करें तो इसका राजधानी लिस्बन हो जाएगा। और अगर इसके करेंसी की बात करें तो यूरो है। नेक्स्ट है आईसीसी द्वारा वर्ष 2021 में किसी हॉल ऑफ फेम शामिल नहीं किया गया है? किसे शामिल नहीं किया गया है? तो डेविड वार्नर को। और सब शामिल है, इनको शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट है कि वर्ष 2021 में मलेशियाई ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब किसके नाम हुआ है? किसके नाम हुआ है? तो इसका आंसर सौरभ घोषाल जी हो जाएगा। इसका आंसर सौरभ घोषाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है कि न्यूयॉर्क में आयोजित यूएस ओपन 2021 के पुरुष एकल विजेता कौन रहे हैं? तो डेनियल मेदवेदेव रहे हैं। किसको हरा के? तो नोवाक जोकोविच को हरा के। और ये कहाँ के हैं? तो ये रूस के हैं। और ये कहाँ के हैं? तो सर्बिया के हैं। ये कहाँ के हैं? ये सर्बिया के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूसरे खेलो इंडिया विंटर गेम्स का उद्घाटन हाल ही में कहाँ किया जाएगा? तो गुलमर्ग में। नेक्स्ट, तो आज हम लोग यहीं तक देखते हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट सेशन में इसका पार्ट टू आएगा। खेल से रिलेटेड जितने भी 2021 और 2022 में जितने भी इंपॉर्टेंट खेल से रिलेटेड क्वेश्चंस होगा सबका हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो तब तक के लिए थैंक यू.